बॉलीवुड के दबंग Khan इन दिनों अपनी फिल्मों से ज़्यादा अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर लगातार सुर्खियों में बने हुए हैं। पंजाबी गायक सिद्धू मूसेवाला की हत्या के बाद अभिनेता को मिली धमकी के चलते Salman Khan लगातार सावधानियां बरत रहे हैं। इतना ही नहीं, Salman Khan ने मुंबई पुलिस आयुक्त से मिलकर सेल्फ डिफेंस के लिए बंदूक रखने का लाइसेंस मांगा था, जो उन्हें मिल गया है। आज हम आपको Salman Khan के अलावा उन स्टार्स के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्हें हथियार रखने का लाइसेंस मिल चुका है। बॉलीवुड के महानायक Amitabh Bachchan के पास भी हथियार रखने का लाइसेंस है। वो अपने पास 32 रिवॉल्वर रखते हैं। इस बात की जानकारी उन्होंने खुद अपने ब्लॉग में दी थी। बॉलीवुड एक्ट्रेस Soha Ali Khan को उस वक्त ही बंदूक रखने का लाइसेंस मिल गया था जब वो 16 साल की थी, लेकिन विवादों के बाद उनका लाइसेंस रद्द कर दिया गया था। बॉलीवुड एक्टर Sunny Deol के पास भी बंदूक रखने का लाइसेंस है और वो एक रिवॉल्वर रखते हैं। Sunny Deol ने ये लाइसेंस सेल्फ डिफेंस के लिए लिया था। अभिनेत्री Poonam Dhillon के पास भी बंदूक रखने का लाइसेंस है, जिसे वो सुरक्षा कारणों से अपने घर पर रहती हैं। इस बात की जानकारी एक्ट्रेस ने खुद एक इंटरव्यू में दी थी। आपको बता दें कि अक्षय कुमार के पास भी बंदूक रखने का लाइसेंस है। इस बात को अक्षय कुमार ने एक इंटरव्यू के दौरान बताया था। बात की जाए Shahrukh Khan की, तो Shahrukh Khan के पास भी बंदूक रखने का लाइसेंस है। वो भी एक अपने साथ रिवॉल्वर रखते हैं।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.